Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकियाट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, हिप्नोथेरेपिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane में एज अ साइकियाट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, वो है माइग्रेन। काफ़ी अलग-अलग प्रकार के हेडेक्स होते हैं। एक पिछले वीडियो में मैंने टेंशन हेडेक के बारे में डिस्कस किया था, आज मैं माइग्रेन के बारे में डिस्कस करना चाहती हूँ। तो माइग्रेन जो है ये मेल्स के मुकाबले फीमेल्स में ज़्यादा दिखता है। सात में से एक इंसान को माइग्रेन का प्रॉब्लम हो सकता है। ये हेरिडिटी भी होता है। घर में अगर चाचा, पिताजी, मम्मी, अंकल, आंटी, मामा जी या भाई बहनों में अगर हो तो आगे के नेक्स्ट जनरेशन में या वही जनरेशन में किसी और को भी होने के चांसेस हो सकते हैं। तो माइग्रेन के एक्चुअली लक्षण क्या होते हैं? उसमें सबसे पहला होता है हेडेक, आधा सर दर्द करना, इधर का आधा, राइट का या लेफ्ट का, कोई भी आधा साइड दर्द करना, ये टिपिकल होता है। इसमें एक ही साइड में कंटिन्यूस हरदम अटैक्स आते हैं, तब एक ही साइड में दर्द हो ऐसा नहीं होता है। अगर है तो वो माइग्रेन ही होगा ऐसा नहीं है, कुछ और भी हो सकता है। उसमें सीवियर हेडेक होता है माइग्रेन में और पूरा टाइम दर्द की वजह से तकलीफ होते रहती है। ये एपिसोडिक होता है, यानी एपिसोड्स में आता है। एक बार चला गया फिर कुछ दिन अच्छा रहेगा, फिर वापस आ जाएगा। ये कुछ घंटों से लेके कुछ दिनों तक भी चल सकता है, जैसे दो तीन घंटे से लेके दो तीन दिन या पाँच दिन भी चलता है। तो ऐसा ये ड्यूरेशन इसका वैरी होता है। आ, उसके साथ साथ वॉमिटिंग होना या फिर जी मचलाना, ऐसा लगता पूरा टाइम कि अभी नौशिया और वॉमिटिंग होगा, लेकिन काफ़ी लोगों में होता भी नहीं है, लेकिन उसकी तकलीफ होते रहती है। लाइट इंटॉलरेंस होता है, यानी ज़्यादा रोशनी सहन नहीं होती है। ऐसा लगता है शांत पड़े रहो, आंखों पे पट्टी डाल के पड़े रहो, कुछ आजू बाजू रोशनी नहीं होना चाहिए, कुछ ये कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, लाइट बंद करके सोते हैं। उसके साथ साथ आवाज़ भी उनको ज़्यादा सहन नहीं होती है, थोड़ा सा भी आवाज़ हुआ तो वो सर पकड़ लेते हैं, शोर शराबा अच्छा नहीं लगता, लाउड स्पीकर आजू बाजू अच्छा नहीं लगता, खुद बात तक करना वो कम से कम बात करते हैं। इसके साथ साथ आ, वो काम पे भी उसका काफ़ी असर पड़ता है, क्योंकि वो काम भी उतने जोश से उतने इससे कर नहीं पाते हैं। तो ये थी माइग्रेन के लक्षणों के बारे में जानकारी। इसके साथ साथ माइग्रेन विथ ऑरा भी होता है, यानी माइग्रेन होने के पहले उनको ऐसा लगता है कि अभी अटैक आने वाला है और उनके आंखों के सामने लहरें दौड़ती है या फिर ऐसे सर्कल्स आते हैं, light dark, blue light dark light ऐसा होता है, तो ये ऑरा भी काफ़ी लोगों में मिलता है। अब इसके जो है ये कुछ ट्रिगर्स भी होते हैं, जैसे कि ट्रिगर्स में ऐसा होता है कि जैसे ज़्यादा धूप में जाना तो उससे सर दर्द शुरू होता है, या वेदर चेंज यानी धूप ज़्यादा है या बारिश ज़्यादा है, ज़्यादा स्ट्रेस अगर लिया तो उससे भी सर दर्द होता है, खाने का टाइम अगर चेंज हुआ तो उससे सर दर्द होता है, एग्जर्शन अगर हुआ तो भी सर दर्द होता है, ज़्यादा खाना खाया या कम खाना खाया तो भी सर दर्द हो, शुरू होने का चांस होता है, नींद अगर पूरी नहीं हुई है या नींद ज़्यादा हुई है तो भी वो ट्रिगरिंग फैक्टर्स होता है। अगर ज़्यादा सामान हाथ में ले लिया या घर में कुछ ज़्यादा काम कर लिया तो वो भी ट्रिगरिंग फैक्टर्स हो सकते हैं। उसके साथ साथ अगर कॉफ़ी लिया, चाय लिया या कोल्ड ड्रिंक्स ली तो वो भी ट्रिगरिंग फैक्टर्स हो सकते हैं। अब इसके इन्वेस्टिगेशंस के अगर बारे में बात करें तो जनरली अगर क्लियर कट डायग्नोसिस है यानी क्लियर कट अगर निदान हो रहा है तो हमें उसके इन्वेस्टिगेशंस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी अगर हमको डाउट है तो हम सिटी स्कैन, एमआरआई ये इन्वेस्टिगेशंस कर सकते हैं। अब इसके जो ट्रीटमेंट है इसमें ज़्यादातर मेडिसिन्स का यूज़ होता है, उसमें एमिट्रिप्टिलिन है, प्रोप्रानोलोल है या फ्लूनराजीन है, ऐसे अलग-अलग हम मेडिसिन्स यूज़ करते हैं। अब देखिए इसमें क्या होता है कि एपिसोड्स में आता है, एपिसोड्स जो होते हैं काफ़ी लोगों में बहुत स्पेस्ड होते हैं यानी दूर-दूर होते हैं, काफ़ी काफ़ी दिनों तक महीनों तक आते भी नहीं हैं, किसी किसी को तो साल साल डेढ़ साल भी एक एपिसोड आने के बाद आता नहीं है। तो मेडिसिन्स में पेन किलर किसी किसी को अगर दे दिया तो वो टाइम के लिए उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। लेकिन अगर किसी किसी को दिन दिन तक ये प्रॉब्लम चल रहा है या महीनों में अगर चार से पाँच बार अगर ये हो रहा है तो उन्हें प्रॉपर ट्रीटमेंट लेके ही करना चाहिए। क्योंकि देखिए जैसे हम देखते हैं कि इसमें उनका डेली रूटीन भी इफेक्ट अफेक्ट होता है। तो अगर ये महीने में चार पांच बार अटैक्स आ रहे हैं तो उन्हें तो पूरा टाइम सोकर ही रहना पड़ेगा, इसलिए प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी है। ट्रीटमेंट छः से सात आठ महीनों तक चलता है और अगर प्रॉपरली तो उसके वापस होने के चांसेस मिनिमाइज हो सकते हैं। हम ऐसा नहीं कहते कि पूरी तरह वो बंद हो जाएगा या फिर होगा ही नहीं, लेकिन हाँ इससे हम मिनिमाइज ज़रूर कर सकते हैं कि ताकि फ्यूचर में वो प्रॉब्लम ना हो। तो ये थी माइग्रेन के बारे में जानकारी। आ, मेरे वीडियोस के द्वारा मेरा उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मानसिक स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी पहुंचे और जिनको ज़रूरत है उनको सहायता मिले।
आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और भी ज़्यादा लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचे, वो भी अपने जीवन में अगर ज़रूरत है तो वो भी लाभ उठा सके। धन्यवाद।